Hello everyone, welcome to Avanti classes. My name is Manjeet Bhardwaj, I am a chemistry lecturer. आज हम पढ़ेंगे भाई कुछ ग्रुप्स पढ़ेंगे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के, ठीक है। उन सभी ग्रुप्स को, ग्रुप्स के फॉर्मूलाज आपको डिटेल में याद करने हैं, ध्यान से याद कीजिएगा, सभी के सभी इंपॉर्टेंट है। और एक चीज साफ कर देता हूँ, पेन और नोटबुक उठा लो। अगर ये ग्रुप्स आप लोग आज याद नहीं करेंगे तो ये प्लस टू में घूम कर आएँगे और बहुत जोर से आपके थप्पड़ लगेगा गाल पे कि आपको कुछ नहीं आता होगा प्लस टू में, सब साफ नजर आएगा। बीस ग्रुप हैं, यूँ समझ लो बीस नाम याद करने हैं, कम से कम उनके बीस नाम तो याद हो आपको। उसके बाद में आपकी नेमिंग स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो नेमिंग में और भी बहुत कुछ है, बट कम से कम ये बीस ग्रुप जो मैं आज करवाने वाला हूँ, बीस पूरे नहीं करवाऊँगा, कुछ एक छोड़ देंगे वो फिर बाद में कर लेंगे, लेकिन आपको हैबिचुअल हो जाओगे। फोर्टीन ग्रुप्स हैं आज के आज जो हमें करवाने हैं, ठीक है, फोर्टीन। तो फोर्टीन के फोर्टीन अच्छे तरीके से आप लोग वो ग्रुप कर लीजिए, ठीक है।
Yes sir.
सिमरन बेटा आप अपना माइक ऑन ऑफ कीजिए, ठीक है। तो फोर्टीन ग्रुप्स हैं, वो सभी के सभी हम याद करेंगे बेटर तरीके से, ठीक है। नोटबुक उठा लीजिए। याद करने का तरीका है कि दस दस मॉलिक्यूल सभी के लिखने हैं। मैं आपको दो दो मॉलिक्यूल यहाँ पे लिखवाऊँगा, आपके सामने स्क्रीन पर होंगे, और बाकी के आठ आठ मॉलिक्यूल, या फिर से आप उसको one two three four five six पूरे हर किसी के टेन टेन लिखने हैं। फोर्टीन के हिसाब से वन फोर्टी मॉलिक्यूल बनाने हैं, वन फोर्टी मॉलिक्यूल बनाने हैं और नाम लिखने हैं। कितना देर लग सकती है? बीस मिनट पच्चीस मिनट का काम है, इससे ज्यादा नहीं है। लेकिन ये बीस पच्चीस मिनट का काम और इसी तरह के पांच सात लेक्चर, दस लेक्चर, जो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के दस लेक्चर कम से कम ऐसे इंपॉर्टेंट हैं जो हैं बहुत आसान, लेकिन प्लस टू में जाने के बाद वो दस लेक्चर टीचर्स के पास टाइम नहीं होता, वो नहीं लगाते, और उन दस लेक्चर को ना लगाने की वजह से, क्योंकि पीछे वाला आपको कुछ आता नहीं होता और आगे वाला आपको कुछ समझ में नहीं आता, तो पूरी ऑर्गेनिक डूब जाती है, पूरी ऑर्गेनिक प्लस टू में डूब जाती है बच्चों की, सिर्फ उन दस लेक्चर्स की वजह से जो अब हम लगा रहे हैं। तो ये पहला लेक्चर आज उसके लिए है। ऑर्गेनिक का थर्ड है, क्योंकि जनरल हमने इंट्रोडक्शन कर लिया, अब कुछ कुछ चीजें आपको आ गई, अब हम इसको डिटेलिंग में करेंगे, ठीक है, धीरे धीरे उठाएँगे। आसान आसान है सब कुछ, मुश्किल नहीं है। कमाल की बात ये है, आसान है। दस लेक्चर बहुत ईजी लगा, लगाने हैं, लेकिन प्रैक्टिस करनी बहुत जरूरी है, वरना सब भूल जाओगे। किसी एक आदमी का एक बार नाम लेने के बाद अगर वो दो महीने बाद आपके सामने आ जाए, आपको उसका नाम याद नहीं होगा, है ना। एक आदमी मोमेंट ऑफ टाइम, मान लीजिए एक मिनट के लिए आपके सामने एक आदमी आता है, नया आदमी है, और आप आपकी उनसे हाय हेलो होती है, नमस्ते होती है, उसके बाद में वो इंसान चला जाता है आपके घर से, ठीक है। आपने पहली बार उन इंसान को देखा, आपके कोई फैमिली रिलेटिव हो सकता है, उसके बाद दो तीन महीने बाद वो फिर से आता है, आपको नाम याद ही नहीं रहेगा कि वो कौन था। ये बिल्कुल वैसा ही है, ये बहुत आसान चीज है, लेकिन क्योंकि मोमेंट ऑफ टाइम के लिए आप इसको प्रैक्टिस करते हैं इसलिए याद नहीं रहता। अगर दस दस मॉलिक्यूल याद कर लें, ये हमेशा याद रहेगा। सोचो वो आदमी दो महीने में एक बार दूसरी बार आए, इसकी बजाय वो हर दस दिन में अगर आ जाए आपके घर में, हर दस दिन में या हर हफ्ते आ जाए, दो महीने में आठ हफ्ते होते हैं, आठ या नौ बार आपके घर आ जाए हर हफ़्ते तो आपको उसका नाम याद हो जाएगा। अगले हफ़्ते आपको उसका याद होगा नाम, हाँ हाँ ये वही है, उससे अगले हफ़्ते फिर से याद हो जाएगा, है ना कमाल। लेकिन दो महीने में दूसरी बार आएगा तो याद नहीं होगा। तो यही कमाल की चीज यहाँ पर है बेटा, तो बी अवेयर अबाउट this. तो पहल सबसे पहले आता है भाई कार्बोक्सिलिक एसिड। कार्बोक्सिलिक एसिड के अंदर कार्बोक्सिलिक एसिड क्या होते हैं, ये जो नेम मैंने दे रखे हैं, जो ग्रुप बता रखे हैं, ये प्रियोरिटी के हिसाब से भी है। इनका ऑर्डर सेम टू सेम है जो प्रियोरिटी में ऑर्डर है। प्रियोरिटी का मतलब कि किसको सबसे पहले प्रेफरेंस दे। मान लो आपके पास कार्बन की चेन है, यहाँ पर मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। ये कार्बन की चेन है आपके पास, इसके साथ यहाँ लगा हुआ है OH, यहाँ लगा हुआ है COOH। अब बताओ सबसे पहले यहाँ से काउंटिंग शुरू करोगे वन टू थ्री फोर, या फिर आप काउंटिंग ऐसे शुरू करोगे वन टू थ्री फोर, किसको प्रेफरेंस दें? ये बात समझ में आई सभी को?
Yes sir.
ये बात तो किसको प्रेफरेंस दें, जब दो ग्रुप लगे हो तो पहले कौन से ग्रुप को प्रेफरेंस दें, उसको सबसे नियरेस्ट नंबर देना होता है हमें, सबसे पास में रखना है उसे कार्बन की चेन में। तो सबसे पास में तो वन पोजीशन OH की आ सकती है, वन पोजीशन COOH की भी आ सकती है। वन मतलब COOH पहला कार्बन यही होगा एक्चुअल में, पहला ये है, फिर दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ये पांचवा कार्बन होगा, या फिर वन टू थ्री फोर और ये पांचवा, या तो ये कार्बन पांचवा हो या फिर वो वाला कार्बन पांचवा हो, कौन सा कार्बन पांचवा होगा। तो ये है प्रियोरिटी ग्रुप, प्रियोरिटी चेक करने का तरीका, ठीक है। तो भाई हम कार्बोक्सिलिक एसिड को OH से पहले प्रेफर करते हैं कि अगर दोनों ग्रुप एक साथ हों तो पहले कार्बोक्सिलिक एसिड को माना जाएगा, तो इसलिए पहला कार्बन होगा कार्बोक्सिलिक एसिड वाला और पांचवा कार्बन OH वाला हो जाएगा, क्योंकि काउंटिंग इधर से शुरू हो रही तो वो पांचवा बन जाएगा। यस गाइस, ये बात सबको क्लियर होगी बेटा?
Yes sir.
तो इस तरह से, तो यानी अब OH और एल्डिहाइड, सपोज that एक और कार्बन है जिसपे एल्डिहाइड या कीटोनिक ग्रुप है, तो कीटोनिक ग्रुप या एल्डिहाइड ग्रुप क्या होता है वो बता देता हूँ। यानी C double bond O O H है, ठीक है। तो हमें सी डबल बॉन्ड ओ और इस तरफ भी कार्बन है, ठीक है, इसके साथ OH लगा हुआ है, इस तरफ भी सी एच थ्री लगा हुआ है। अब बताओ इस कार्बन को फर्स्ट नाम दे, ठीक है, ये सेकंड, ये थर्ड, ये तो सिंपल हो जाएगा। नहीं रुकिए, डबल बॉन्ड ओ हम किसी और पर लगाते हैं, तो डबल बॉन्ड ओ है और इस तरफ, इस तरफ सी एच थ्री है और इस तरफ C H three, C H two, C H two O H लगा हुआ है। तो इस कार्बन को फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ ऐसे लगा सकते हैं, या फिर हम ऐसा कर सकते हैं वन इसको दिया, क्योंकि हम बीच में से तो नेमिंग नहीं करेंगे ना, सीधा सी डबल बॉन्ड ओ वाले को नेमिंग नहीं देते, टू थ्री फोर। तो या तो सेकंड कार्बन पर हमारा प्रेफर्ड ग्रुप हो सकता है या फर्स्ट कार्बन पर प्रेफर्ड ग्रुप हो सकता है। तो ये भी यानी कि सिर्फ कार्बोक्सिलिक एसिड नहीं, तो जिसको मैं पहले करवाऊंगा वो पहले प्रेफर्ड होगा, जिसको बाद में करवाऊंगा वो बाद में प्रेफर्ड होगा। तो नंबर वन मतलब ये नंबर वन ग्रुप है कार्बोक्सिलिक एसिड। अगर कोई भी ग्रुप इसके साथ लगा, सारे ग्रुप अगर लगे हुए हैं उस मॉलिक्यूल में, ये भी लगा है, तो पहला नंबर इसका आएगा। समझ में आ गया बेटा सबको मैं क्या कह रहा हूं?
Yes sir.
तो ये सारे के सारे ग्रुप हमने प्रेफरेंस के हिसाब से ही लिखे हुए हैं, याद रख लेना। तो जिसकी जो प्रेफरेंस है उसको उसी हिसाब से लिखा हुआ। तो पहले देखिए कार्बोक्सिलिक एसिड है, R H C O O H, oic acid इसके पीछे लगता है, ओइक एसिड यानी जो मेन कार्बन की चेन, कार्बन के अंदर कार्बन के वन टू ट्वेंटी नेम मैंने लिखवा रखे हैं, मिथित, प्रोब्यूट, पेंट, हेक्स, ये सब लिखवा रखे हैं,
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है। वन टू थर्टी लिखवा रखे हैं क्या? I think
Yes sir.
है ना, चलो ठीक है, वो मैं फिर से आपको फिर से भी रिवाइज करवा दूंगा, don't worry. तो देखो भाई, अगर एक कार्बन की चेन है तो यहाँ हम क्या लगा सकते हैं, ये आर एच लगता है, यानी इस ग्रुप में एच भी लगा सकते हो क्योंकि कार्बन ऑलरेडी प्रेजेंट है। देखो तो हम डायरेक्ट एच लगा सकते हैं, एक कार्बन तो है ही, हमें कोई दिक्कत ही नहीं है। तो या फिर इस इस चेन को इस तरफ से आप कितना भी बड़ा खींच सकते हो, कितनी भी बड़ी यहाँ कार्बन की चेन यहाँ लगा सकते हो, don't worry, ठीक है। तो इस तरह से ये ओइक एसिड, इसके पीछे लगता है ओइक एसिड। तो सबसे पहला कार्बोक्सिलिक एसिड बनाते हैं भाई, क्या बनेगा, मैं एच लगाऊंगा फिर यहाँ, तो ये लग गया एच, ठीक है। और फिर C O H, C double bond O, ये डबल बॉन्ड है, सी डबल बॉन्ड ओ और ओ एच, ये ऐसे वर्क करता है। यस गाइज, ये क्लियर है सबको?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है। तो अब देखो इसको हमने थोड़ा डिमिनिश्ड कर दिया, थोड़ा सा आ, इसी को कंडेंस्ड कर दिया, कंडेंस्ड फॉर्म के अंदर इसको लगा दिया थोड़ा। तो कंडेंस्ड फॉर्म क्या होगी, एच सी एच ओ, दिखाई दे रही है सबको, एच सी एच ओ नाम लिखा उसका, है ना। तो ये बन गया H C H O, that is condense कर दिया फॉर्मूले को। आपको ये कंडेंस भी करना है, हर किसी के दस दस एग्जांपल बना के देखना है। अभी नोटबुक उठा लो, मेरे साथ जैसे जैसे करवा रहा हूँ वैसे वैसे करते जाओ, ठीक है, आसान हो जाएगा। क्लियर है बेटा?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है। तो यहाँ जैसे कि ये H C H H C O O H जो है, इस, इसकी कंडेंस्ड फॉर्म है और एक्सपेंडेड फॉर्म इसकी ये है, दोनों फॉर्म्स आपको याद होनी चाहिए, सीधी सी बात है। उसके बाद इसका नाम लेंगे, एक कार्बन है तो मिथ लगेगा, मिथ एक कार्बन के लिए। फिर क्योंकि सभी सिंगल बॉन्ड है, कार्बन दूसरा तो है ही नहीं, तो मिथ एन लगेगा। और इसके पीछे लगता होता है ओइक एसिड, तो मिथ एन के बाद लगेगा ओइक एसिड। अब मिथेन का ई हमने ड्रॉप कर दिया, क्यों? ई और ओइक एसिड, ई और ओ दोनों वोवल हैं, अगर दो वोवल इकट्ठे आ जाएं तो ई को ड्रॉप कर दीजिएगा मिथेन इथेन प्रोपेन वाले को, ठीक है। ये समझ में आ गया सबको?
Yes sir.
Methane ethane propane butane सबके पीछे ई लगता है, तो A A N E single bond में तो ई ड्रॉप हो जाएगा, ई को हटा देंगे क्योंकि ओइक एसिड लगा रहे हैं, तो दो वोवल इकट्ठे नहीं लगाने, ठीक है बेटा, ये बात क्लियर है ना। तो ये बन गया मेथेनोइक एसिड। अब अगर इससे बड़ा एसिड बनाना है तो कार्बन की चेन एच की जगह पर सी एच थ्री लग जाएगा, फिर उससे बड़ा लगाना है तो इसी सी एच थ्री की जगह पर ये सी एच टू हो जाएगा, फिर यहाँ सी एच थ्री लग जाएगा, या इसको भी सी एच टू कर दो, ये सी एच थ्री, और इस तरह से ये कार्बन चेन इस तरफ बढ़ती रहेगी। क्लियर है भाई?
सर ये इसी साइड से बढ़ेगी ना?
इसी साइड से। दूसरी तरफ़ तो आप कार्बन लगा ही नहीं सकते बेटा, अगर यहाँ आपने कार्बन लगा दिए तो ये तो एच हट गया, ये तो कार्बोक्सिलिक Acid में एच तो होना ही चाहिए, है ना?
Ketone.
कीटोन नहीं बनेगा बेटा, ये एस्टर बनेगा, वो भी करेंगे, don't worry. तो इस तरफ़ नहीं बढ़ेगा, सिर्फ़ इसी तरफ़ से बढ़ेगी चेन, ठीक है?
Okay sir.
तो अब दो कार्बन हो गए टोटल, तो इसका नाम क्या होगा? इथेन ओइक एसिड। इस पूरे सिस्टम को बोलते हैं ओइक एसिड, ओइक एसिड, ठीक है? तो ethane oic acid, E drop हो जाएगा, क्यों? क्योंकि ई जो है वो ऑलरेडी वोवल के साथ में है, तो इसलिए वो हट जाएगा। क्लियर है भैया सबको? पहला कार्बोक्सिलिक एसिड सबसे प्रेफर्ड, सबसे preferred group of the organic chemistry, सबसे पहले इसको प्रेफरेंस देते हैं, इसकी प्रियोरिटी सबसे सुपीरियर है, सबसे ऊपर आता है ये, वो है कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है?
Yes sir.
क्यों? क्योंकि ये जब किसी के साथ लगता है ना, तो उस कंपाउंड में कोई भी प्रॉपर्टी वाला दूसरा ग्रुप बैठा हो, ये जिसके साथ लग गया, ये उसकी प्रॉपर्टी कार्बोक्सिलिक एसिड जैसी कर देगा। क्लियर है बेटा?
Yes sir.
Yes sir.
है ना? तो यानी कार्बोक्सिलिक एसिड की प्रॉपर्टी ये सबकी प्रॉपर्टी बदल देता है, ये अपने वाली चलाता है कि अब अपने वाला गाना लगाओ भाई, ठीक है? जब ये आ गया तो ये अपने वाली चलाता है, इसलिए इसको सबसे पहले प्रेफरेंस देते हैं। नेक्स्ट देखो बेटा, अब इसी के अंदर यहाँ मैंने सारे ग्रुप लिख रखे हैं, अब ये सारे ग्रुप नोट कर लो आप लोग। मिथ के लिए वन कार्बन, इथ के लिए दो carbon, prop, but, pent, hex, hept, oct, non, dec, dec के लिए दस होता है। डेक से नेक्स्ट आगे देखो, अनडेक, अनडेक होता है ग्यारह, फिर do deck बारह, अनडेक और do deck, ये मैंने दोनों रेड पेन से और रेड मार्कर से इनको बॉक्स कर रखा है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, ये याद करने मतलब आपको, फिर तेरह के लिए लगाएँगे ट्राई डेक, फोर्टीन के लिए टेट्रा डेक, फिर पेंटाडेक, हेक्सा डेक, ऑक्टाडेक, ठीक है, हेप्टाडेक, वो सब आप लगा सकते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट आएगा ट्वेंटी के लिए आईकोस, आईकोस ट्वेंटी के लिए लगाते हैं, आईकोस एन बनेगा तो ट्वेंटी का आईकोस एन, मतलब सारे हाइड्रोकार्बन नॉर्मल हो तो। फिर ट्वेंटी वन के लिए हैनिकोस, ट्वेंटी वन के लिए अनकोस नहीं लगेगा, हैनिकोस। ट्वेंटी टू के लिए डूकोस, जैसे बारह के लिए था ना do deck, वैसे ही डूकोस। फर्दर ट्राइकोस लगेगा तेईस के लिए। फिर थर्टी के लिए क्या लगता है? ट्राइकोंट, आपको सामने स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा tricont, that is tricont, this word. Yes guys, clear है?
Yes sir.
ट्राइकोंट Thirty के लिए।
Yes sir.
फिर हैनी ट्राइकोंट होता है भाई, अब देखो हैनी ट्राइकोंट होता है थर्टी वन के लिए, वहाँ हैनी कोस था ना ऊपर ट्वेंटी वन के लिए, तो थर्टी वन के लिए हैनी ट्राइकोंट, ट्राइकोंट वर्ड पीछे चलेगा अब, हैनी ट्राइकोंट, फिर डू ट्राइकोंट, फिर ट्राया ट्राइकोंट, फिर टेट्रा ट्रा टेट्रा हैनी ट्राइकोंट, ऐसे ऐसे टेट्रा ट्राइकोंट ऐसा चलेगा, ठीक है। तो ये फोर्टी तक फोर्टी चलेगा टेट्राकोंट, वो ट्राइकोंट था, ये टेट्राकोंट है। फोर्टी पेंटाकोंट पचास के लिए चलेगा पेंटाकोंट, साठ के लिए चलेगा हेक्साकोंट, फिर हेप्टाकोंट, फिर ओक्टाकोंट, फिर नोनाकोंट नब्बे के लिए, कौंट लगेगा सबके पीछे, है ना? लास्ट क्या आएगा? डेका काउंट मत लगाना, हंड्रेड के लिए लगाते हैं हेक्ट। हेक्टेयर सुना होगा ना, सौ एकड़ में एक हेक्टेयर होता है, जहाँ तक मुझे पता है, but I am not pretty sure, वो आप चेक कर सकते हैं। बट हेक्ट का मतलब हंड्रेड होता है, तो सौ हेक्टेयर जो होता है वो सौ एकड़ को एक हेक्टेयर बोलते हैं। यस गाइज क्लियर है? तो हेक्ट के लिए सौ लगता है।
Yes sir.
अब देखो कमाल है ना, हम लोग पता नहीं क्या क्या पढ़ते रहते हैं। पर सेंट, सेंट का मतलब हंड्रेड होता है, हेक्ट का मतलब हंड्रेड होता है, हंड्रेड का मतलब हंड्रेड होता है। हर जगह पे लैंग्वेज बदल जाती है। ये साइंस की लैंग्वेज है, हेक्ट, वो मैथ की लैंग्वेज है। पर सेंट, सेंट लगा हो तो हंड्रेड, सेंट मतलब हंड्रेड, ठीक है। तो ये सारे के सारे आपको याद होने चाहिए, प्रैक्टिस कीजिए, सबके नाम लिख लिख के देखिए, जैसे मैंने लिखे हुए हैं वैसे आप लोग भी लिख के देखिए और उसको याद कीजिए। क्लियर है बेटा?
Yes sir.
ठीक है, तो देखो भाई पहला ग्रुप हो गया कार्बोक्सिलिक एसिड। अब दूसरा ग्रुप देखते हैं। दूसरा ग्रुप है सल्फोनिक एसिड, जिसको प्रेफरेंस है। कार्बोक्सिलिक एसिड के बाद सल्फोनिक एसिड को सबसे ज्यादा प्रेफरेंस है। और सल्फोनिक एसिड के अंदर क्या है? सल्फोनिक एसिड में होता है R S double bond O, S double bond O और O H, that is sulphonic acid. ठीक है, तो यानी सल्फोनिक एसिड क्या होगा? एस ओ थ्री एच, तीन ऑक्सीजन लगे हुए हैं सल्फर के साथ और एच, ठीक है, और एक वैलेंसी खाली है सल्फर की, that is the sulphonic acid group. तो इसके पीछे क्या लगता है? सल्फोनिक एसिड ही लगता है। मीथेन के पीछे सल्फोनिक एसिड लगा दो, मीथेन सल्फोनिक एसिड। इथेन के पीछे सल्फोनिक एसिड लगा दो, ethane sulphonic acid, and so on. Yes guys, clear है बेटा ये सबको? ये बात समझ में आई?
Yes sir.
ठीक है, तो यहाँ देखिए मीथेन लिखा हुआ है तो हम नाम पढ़े कैसे आएगा, तो यहाँ कम से कम ऑर्गेनिक कंपाउंड कैसे हो सकता है, वो पीछे वाला तो कार्बन है ही नहीं इसमें, तो हम इसका नाम पढ़ेंगे मिथेन, एक कार्बन है ठीक है, और ये क्या है, ये सल्फोनिक एसिड है, तो पीछे लग गया सल्फोनिक एसिड, बस बात खत्म, बिल्कुल सिंपल है इसका, मीथेन सल्फोनिक एसिड। ये करके सी टू कर लिया बेटा सबने। अभी मेरे अभी साथ लिख लीजिए, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल, बड़े आसानी से हो जाएगा। नोट कर रहे हो क्या नोटबुक में?
Yes sir.
Sneha, Pooja, Naina, Urvashi, Moni, Ankit, Himanshi, सब नोट कर रहे हैं बेटा?
Yes sir.
ठीक है, ठीक है, ओके।
Yes sir.
तो ठीक है, तो ये नोट कर लीजिए और साथ में इनके ना दस दस, मैंने दो दो मॉलिक्यूल बनाए हैं, आपको दस दस बनाने हैं, सबके एक्सपेंडेड फॉर्मूला लिखने हैं, कंडेंस्ड फॉर्मूला लिखने हैं, फिर नाम लिखना है, डेकेन तक कम से कम। सब एक ही बार लिखने पड़ेंगे लाइफ में, याद करना है इसको, ऐसे नहीं होएगा याद, ये याद ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं इसके अंदर, क्योंकि नाम फिर जल्दी भूल जाओगे। एस्टर्स, तीसरा ग्रुप है एस्टर। पहला ग्रुप है, पहला ग्रुप क्या था याद है किसी को? Carboxylic acid.
Carboxylic acid.
दूसरा क्या था? Sulphonic acid. तीसरा क्या है? एस्टर। ऐसे इनका सीक्वेंस याद होना चाहिए, सीक्वेंस भी याद करना है साथ के साथ, ताकि जब हम सीक्वेंस की बात करेंगे तो आपको मॉलिक्यूल आसानी से याद हो जाए। तो एस्टर्स, तो एस्टर है यहाँ, एस्टर के पीछे लगता है O eight, O eight, O A T E, O eight. यहाँ स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाई दे रहा होगा ये ओ एट, ये लगता है एस्टर के पीछे। तो एस्टर होते क्या है? तो एस्टर होते हैं भाई, आर या एच लगा होता है एस्टर्स में, आर या एच लगा सकते हैं इस तरफ। C O O R, carboxylic acid क्या था? सी ओ ओ एच, और यहाँ पर क्या है? यहाँ आर या एच लगा हो सकता है। तो कार्बोक्सिलिक एसिड और इसमें क्या फर्क है? सिर्फ एच की जगह पर आर लगाना है, बस बात खत्म, उधर वो सेम ही रहेगा। यस गाइस, क्लियर है सबको?
Yes sir.
बिल्कुल सिंपल है, एच की जगह पर आर लगा दो, बस बात खत्म। ठीक है, तो ओ एट लगेगा पीछे। तो कैसे बनाएंगे, अब इसको बनाने का तरीका आपको ध्यान से करना है। तो देखो ये सी ओ ओ ये ग्रुप हो गया, और यहाँ पर मैंने लगा दिया आर या एच, तो मैंने एच लगा दिया, सी ओ ओ ग्रुप ये वाला हो गया, और आर की जगह पर सबसे छोटा ग्रुप लगा सकता हूँ सी एच थ्री, बिल्कुल आसानी से, है ना। इसको नेमिंग कैसे दें, अब ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अब यहाँ आप दो कार्बन दिखाई दे रहे हैं ना, तो आप जोड़ दो मिथ इथ, इथ है ना, इथ एन ओ एट लिख सकते थे, इथ एन ओ एट, बट इसका ये नाम नहीं है। क्यों? इसका रीजन बता सकते हो कोई? Anyone can tell me the reason? कोई सोच सकता है बेटा? देखिए अब इसका रीजन मैं बताता हूँ, बहुत आसान रीजन है। देखिए क्या होता है, अब इस चीज को ध्यान देना, कार्बन की चेन अगर कंटिन्यू है, कंटिन्यू 1 2 3 4 5 6, सब के सब कंटिन्यू है, है कि नहीं है कंटिन्यू बेटा? जल्दी बताइए।
है ना?
Yes sir.
Yes sir.
तो अगर अगर ये कंटिन्यू है तो इनका नाम बिल्कुल कंटिन्यू चलेगा one two three four five six seven eight इसी तरह से, यानी methane ethane propane butane pentane hexane इसी तरह से चलेगा। बट अगर एक जगह बीच में कहीं ये कार्बन की चेन ब्रेक होकर यहाँ ऑक्सीजन लगा दिया, अब देखो जरा, तो वन टू थ्री के बाद फाइव सिक्स नाम गलत है। क्यों? क्योंकि ये ब्रेक हो चुकी है, ये कंटिन्यू चेन नहीं है। कंटिन्यू चेन को ही वन टू थ्री फोर नाम दिया जाता है। अगर ब्रेक हो जाए तो दूसरी चेन को फिर से वन टू थ्री नाम देंगे, फिर से वन टू थ्री। तो इसका मतलब इसका नाम क्या होना चाहिए? तो इसका नाम अगर हम देना चाहें वन टू थ्री, यहाँ ऑक्सीजन है और ये वन टू ऐसा है, तो इसको हम नाम देंगे वन टू थ्री और इसको भी वन टू, ऐसे करके दोनों को अलग अलग नाम मिलेगा। समझ में आ गई ये बात?
Yes sir.
तो अब हम इसको यहाँ से रब करते हैं, ये चीज आपको अब समझ में आ चुकी है, ठीक है। तो अब देखिएगा बेटा जरा, क्योंकि हमें अब ये क्लियर हो गया। तो अब यहाँ पर भी तो कार्बन की चेन कंटिन्यू नहीं ना, दो कार्बन की चेन, बीच में ऑक्सीजन आ रहा है, कोई और एटम भी हो सकता है, not only just oxygen, bivalent कोई भी हो, बीच में अगर आ गया कार्बन की चेन ब्रेक डाउन होगी तो उस दोनों को अलग अलग नाम मिलेगा। तो इधर वाली सी एच थ्री को भी मिथाइल नाम मिलेगा क्योंकि मिथेन से बनी है, एक कार्बन है, मिथ, मिथ लगेगा, है ना, और क्योंकि मिथेन नहीं है ये तो ग्रुप की तरह काम करेगा, इसको मिथाइल बोलेंगे। दूसरा कार्बन जिसके साथ डबल बॉन्ड ओ है, अब ये ध्यान से समझ लेना, सी डबल बॉन्ड ओ वाला कार्बन जो होगा मेन कार्बन होगा, तो इसका नाम हमने रखा methane O eight, methane O eight, इसी के पीछे ओ एट लगेगा क्योंकि ऑक्सीजन इसी के साथ लग रहे हैं दोनों, दोनों oxygen. Yes, got this point, clear है?
Yes sir.
तो ये होगी main chain, root chain and main chain, ये वाली होगी। कौन सी? जिसके साथ दोनों ऑक्सीजन लगे हुए हैं, जिसके साथ सिर्फ एक ही ऑक्सीजन अटैच है। जैसे आप यहाँ देखो इस सी एच थ्री के साथ भी तो एक ऑक्सीजन है, बट डबल बॉन्ड ऑक्सीजन जिस कार्बन के साथ है वही मेन चेन होगी। तो उसके साथ तो ये अकेला हाइड्रोजन लगा और तो कुछ है नहीं, उस तरफ तो ओ लगा है, वो तो दोनों के साथ कॉमन है। तो ये जो कार्बन होगा दूसरे वाला जो अकेला ओ से जुड़ा है, तो ये एक कार्बन है तो मिथ लगेगा, लेकिन क्योंकि ये मेन नहीं है तो मिथेन तो इसको नहीं लिख सकते हैं, तो इसको हम मिथाइल नाम देंगे। क्यों? अब देखो जरा, सी एच फोर अगर इसमें से एक हाइड्रोजन हटा दूं तो एक वैलेंसी इसकी होगी खाली, ये यही तो है सी एच थ्री है ना, तो एक वैलेंसी होगी खाली, तो ऐसे ग्रुप को मिथ वाई एल लगा देते हैं इसके पीछे, मिथाइल। अगर दो कार्बन हो ऐसे तो, यानी सी एच थ्री फिर सी एच टू ओ, एक वैलेंसी खाली, तो इसका नाम होगा eth Y L, ethyl, ethyl. Yes guys, ये समझ में आया? Methyl, ethyl, propyl, butyl, pentyl, hexyl, heptyl, octyl, nonyl, decyl, undecyl, dodecyl, सब के सब, ठीक है।
Yes sir.
तो इस तरह से ये सारे नाम होंगे, तो ये चीज ध्यान रखिएगा भाई। तो हमने एक कार्बन को एज ए ग्रुप लिया, मिथाइल इथाइल प्रोपाइल ग्रुप बना दिया उनको, तो ये बन गया मिथाइल ग्रुप।
ठीक है, तो अब इसका नाम लिखें तो मिथाइल लगेगा पहले, फिर उसके बाद में लिखेगा methane oate, methane oate, methane oate. Yes, clear है बेटा सबको? Methyl methane oate
Yes sir.
है ना, that is it, that is the name of the compound. अब आगे बढ़ते हैं भाई, अगर दो कार्बन लगे हों तो, तो दो कार्बन देखिए क्या है, इथेन, यहाँ है दो कार्बन, तो मेन चेन के साथ दो कार्बन है ना, सी डबल बॉन्ड ओ को मेन चेन मानते हैं हम, तो मेन चेन के साथ में एक और कार्बन अटैच है, तो ये बन गया इथेन ओएट, इथेन ओएट। और इस तरफ एक ही कार्बन लगा हुआ तो ये इथाइल मिथाइल ग्रुप ही रहेगा, दो कार्बन है ethyl, methyl, ethyl, propyl, pentyl, कुछ भी नो नेम हो सकता है, इस ग्रुप का वाई एल पीछे लग जाएगा, that is it. तो इस पूरे कंपाउंड का नाम क्या होगा, तो मिथाइल ग्रुप पहले लगेगा, फिर ethanoate, that will be the name of the compound, methyl ethanoate. Yes guys, ester clear है सबको?
Yes sir.
बाकी के student, Pooja, Naina,
Yes sir.
Yes sir.
Sneha, Moni, बेटा सबको क्लियर है?
Yes sir.
Yes sir.
चलिए ठीक है, ओके। इसको नोट भी करते रहिए, साथ के साथ लिख लीजिए अपनी नोटबुक में, मैं फिर से कह रहा हूँ, वरना अगले दो साल तक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के नाम से डर लगेगा। और ये आसान आसान सी चीजें हैं, बहुत आसान है, चीज देखने में आसानी है, बस ये लगा दिया, दो नाम याद कर लो, बस बात खत्म, ठीक है। लेकिन दस के दस लिख के देखो, एक एक कॉमन, एक एक इनका आईयूपीएसी नेम, मैं सिर्फ आईयूपीएसी नेम लिख रहा हूँ, international union of applied chemistry ने जो नाम दिया वही नाम लिख रहा हूँ, दूसरे नाम नहीं लिख रहा हूँ जो कॉमन नेम होते हैं इनके, उसकी हमें जरूरत भी नहीं पड़ती है। फिर भी पहले ये याद कीजिए, फिर जो इम्पोर्टेंट कॉमन नेम होते हैं हम उसको कभी-कभी याद कर लिया करेंगे, ठीक है। कभी-कभी, बहुत ऑर्गेनिक हमेशा चलेगी, अब शुरू हो गई तो अब ये खत्म नहीं होने वाली कभी, <laughs> ठीक है, ये लिमिटलेस है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। तो कभी-कभी जो इंपॉर्टेंट कॉमन नेम है उनके बारे में भी जरूर डिस्कशन करेंगे कि आप इसको ऐसा भी नाम दे सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं बेटा। थर्ड हो गया एस्टर, तो पहला था कार्बोक्सिलिक एसिड, दूसरा था सल्फोनिक एसिड, तीसरा है एस्टर, चौथा क्या होगा, what will the fourth? तो फोर्थ हमारे पास है एसाइल हैलाइड, इसको एसाइल हैलाइड बोलते हैं या फिर एसिड हैलाइड बोलते हैं, acid halide, generally acid chloride बोल सकते हो। एसिड हैलाइड ग्रुप का नाम है acid halide, that will be better to, uh, pronunciate acid halide. अब देखिए इसमें होता क्या है, R H C double bond O C L, यानी सी डबल बॉन्ड ओ के साथ हैलोजन लगा होगा, सी डबल बॉन्ड ओ के साथ हैलोजन लग जाए तो उसको बोलते हैं हैलाइड ग्रुप, ठीक है भाई। तो ये एसिड हैलाइड ग्रुप है, that is acid halide group. अब इस एसिड हैलाइड ग्रुप के अंदर एक कार्बन ऑलरेडी मौजूद है, तो यहाँ एच भी लगा सकते हो, आर भी लगा सकते हो, मतलब सबसे छोटा कार्बन बनाना है, सबसे छोटी चेन, तो एच लगेगा। और इसके पीछे लगता होता है एसिड हैलाइड के पीछे लगाते हैं oyl halide, oyl halide. Yes guys, clear है ये बात बेटा? ऑयल हैलाइड नोट कर लीजिएगा।
Yes sir.
अब ऑयल हैलाइड के अंदर, ऑयल हैलाइड हो गया इसका सफिक्स। अब बात करते हैं इसका सबसे पहला मेंबर कौन सा बनेगा, तो भाई आर और एच में आर लगा दो, आर का मतलब होता है, एच लगा दो, आर का मतलब होता है एल्काइल चेन, एल्केन लगाओ जिस चेन के साथ, ठीक है, तो यानी सॉरी एल्केन हो जो methyl ethyl propyl methane ethane propane वाली, वन कार्बन टू कार्बन, लेकिन एच मतलब सिंगल, तो एच लगा दिया तो सबसे पहले बन गया एक कार्बन तो अभी भी मौजूद है सी डबल बॉन्ड ओ के साथ, तो methanoyl chloride, that will be the name of the compound. क्या नाम होगा? Methanoyl chloride, methanoyl chloride, ठीक है। इसका प्रोनाउंसिएट करके भी देखिएगा, आपको बोलना भी आना चाहिए, मेथेनॉइल क्लोराइड। नेक्स्ट वाला कौन सा होगा? एथेनॉइल क्लोराइड। ये सारे जो दो दो नाम दे रहा हूँ ये सब कुछ फिंगर टिप्स पे होना चाहिए। दस दस नेम्स की प्रैक्टिस कीजिए, उसके बाद में सबको ऐसे आंखें बंद करके फिंगर टिप्स पे कोशिश भी कीजिए कि आपको आ गया कि नहीं आ गया। यही वो प्रैक्टिस है जो ऑर्गेनिक में शुरू में चाहिए होती है, बाद में उसकी ज्यादा जरूरत पड़ती नहीं कभी। फिर तो रिएक्शन ही याद करनी है, बट मॉलिक्यूल समझ में तब आएगा ना, रिएक्शन तब समझ में आएगी जब मॉलिक्यूल समझ में आएगा। तो मॉलिक्यूल यहां से समझ में आएगा कि मेथेनॉइल क्लोराइड, आपको ही बोला जाएगा, पता क्या बोलेंगे वो, एसिड हैलाइड के साथ में आपकी रिएक्शन हो रही है, वाटर उसके अंदर डाल दिया, एसिड के साथ में कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाएगा। अब ना आपको एसिड हैलाइड बता ना कार्बोक्सिलिक एसिड बता, उसके बाद मैं मॉलिक्यूल लिख दूंगा, आपको क्या पता नहीं है कैसे कैसे डिजाइन याद करने पड़ते हैं, किसी में डबल बॉन्ड हो है, किसी में कुछ है, क्योंकि आप नाम से तो इंटरप्रेट कर ही नहीं पा रहे हैं। और फिर ऑर्गेनिक लगती है, दो ही रिएक्शनों में इंसान के सांस फूल जाते हैं, हो ये तो बहुत मुश्किल है, इसमें तो कुछ समझ में नहीं आता, और वो छोड़ देते हैं। उसका रीजन ये है। तो इसीलिए बहुत साफ साफ बोल रहा हूँ, नोट कर लीजिए हर चीज। यस बेटा आगे बढ़े।
Yes sir.
ठीक है बेटा आगे देखिए एसिड, Okay ठीक है, एसिड एमाइड नेक्स्ट कंपाउंड है एसिड एमाइड।
Yes sir.
एसिड एमाइड का मतलब जैसे एसिड क्लोराइड था या हैलाइड था उसके साथ क्लोरीन लगा होता है, इसके साथ एमाइन लगा होगा। C double bond O N H two, acid amide, C double bond O N H two, that is acid amide. ये ग्रुप है एसिड एमाइड का, और इसको, इसको सिंपली एमाइड बोलते हैं, एसिड एमाइड नहीं बोलते, ठीक है। Simply amide C double bond, और यहाँ पर एच या आर दोनों में से कोई भी हो सकता है, ठीक है। C double bond O N H two, that is the group name. अब देखो यहाँ एच लगाया तो नेम देंगे, एक ही कार्बन है, ठीक है, एच सी ओ, इसे ऐसे भी लिखते हैं सी ओ कंडेंस्ड फॉर्मूला, और N H two, C double bond O को सी ओ को लिख दो और एन एच टू, तो इसका नाम क्या होगा, एक कार्बन है तो मिथेन एमाइड, ई ड्रॉप हो जाएगा मिथेन का, क्यों? क्योंकि दो वोवल एक साथ इकट्ठे आ रहे हैं, अगर दो वोवल एक इकट्ठे ना आए तो ई भी आएगा। Methane amide, that will the name of the compound. Next अगर H की जगह पर अब सी एच थ्री एक कार्बन और जोड़ देते हैं, सी एच थ्री फिर सी एच टू, तो आप एक और कार्बन जोड़ सकते हो, लास्ट वाला सी एच टू थ्री होता है, बाकी सब C H two C H two होते हैं। या आप इसे और एक्सपेंड करके लिख सकते हो, कैसे लिखते हैं एक्सपेंड करके, इस तरह से कोई भी लास्ट कार्बन लिखोगे वो सी एच थ्री बनेगा, बाकी बीच वाले जितने बनेंगे वो सी एच टू बनेंगे। इस तरह से आप कार्बन की चेन एक्सपेंड कर सकते हो और भी ज्यादा। इसको सी डबल बॉन्ड ओ और एन एच टू ऐसा लिख सकते हैं। तो इस कंपाउंड का नाम बताइए, कितने कार्बन है भाई इसमें? One two three and four. C double bond O वाले कार्बन को भी काउंट कीजिएगा, इसको छोड़ना नहीं है। नाम बताओ कितना हो, क्या होगा इसका?
Sir butanamide.
Hmm, butane amide, butane amide, that will be the name of the compound. ठीक है, simple, ethane amide, butane amide, propane amide and so on. इस तरह से सारे के सारे कंपाउंड्स ऐसे ही नाम लिखे जाते हैं। That's it. इसका कंडेंस्ड फॉर्मूला और एक्सपेंडेड फॉर्मूला दोनों आपको आने चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं बेटा, नेक्स्ट है नाइट्राइल। नाइट्राइल्स क्या होते हैं? वैसे तो इनका कॉमन नेम होता है एक साइनाइड, ठीक है, बट मैंने बोला कि मैं आपको यहाँ कॉमन नेम नहीं बताने वाला हूँ, ठीक है, बट ये इंटरेस्टिंग है तो इसलिए आपको जल्दी याद होगा। साइनाइड, केसीएन का नाम सुना? पोटेशियम साइनाइड लिखा भी हुआ है मैंने वहां पे रेड इंक से। यस, दिख रहा है सबको केसीएन?
Yes sir.
क्या होता है ये? किसी को आइडिया है केसीएन क्या होता है? केसीएन जहर है, ठीक है, जो फ़िल्मों में आपने देखा होगा कि वो विलन होता है, वो कॉलर खा जाता है ऐसे करके और वो मर जाता है, वो यही है, इसको खाने से मरता है वो केसीएन को, ठीक है। और हाईली पॉइजनस है, नमक होता है, ये भी साल्ट है, हमारे NaCl के जैसा कलर होता है इसका, बिल्कुल डिट्टो वैसा ही वाइट कलर का, ठीक है। और साथ में इसको ओडरलेस होता है, स्मेललेस होता है, इसका कोई टेस्ट नहीं होता, ओडर और स्मेल नहीं होती इसकी, ठीक है। तो इसको नमक में सब्जी में डाल दो, किसी भी चीज में डाल दीजिए, बंदा खत्म। एक ग्राम से तीन लोग मर सकते हैं, एक ग्राम से तीन लोग मर सकते हैं, यानी कि एक ग्राम में हजार मिलीग्राम होते हैं, तो तीन सौ, तीन सौ मिलीग्राम से एक आदमी मर जाता है। थर्टी हंड्रेड मिलीग्राम, एक ग्राम का तीसरा हिस्सा, उससे एक आदमी को जान जा सकती है, इतना खतरनाक है ये। और ये होता है भाई साइनाइड के साथ में, तो पोटेशियम और साइनाइड ये दोनों आपस में जुड़े होते हैं। आप जरा ध्यान से देखना, इसकी बॉन्डिंग आपको याद होनी चाहिए अच्छे तरीके से। कार्बन की वैलेंसी जो है यहाँ है बेटा तीन, नाइट्रोजन के साथ, नाइट्रोजन की वैलेंसी तीन होती है, कार्बन की चार होती है, तो एक वैलेंसी कार्बन की रहेगी खाली। इस वैलेंसी के साथ आप H जोड़ दो या आर जोड़ दो, that's it, choice is yours. Yes, clear है?
Yes sir.
अब इसके अंदर अगर K जोड़ोगे तो, तो K तो अपना इलेक्ट्रॉन भी इलेक्ट्रॉन क्या करता है, वो कार्बन को दे देता है, तो दोनों इलेक्ट्रॉन कार्बन के पास आ गए, तो कार्बन पे बन गया नेगेटिव चार्ज। तो इसलिए साइनाइड जो होता है वो नेगेटिव चार्ज होता है। तो उसमें क्या क्या होता है वो अब आपको याद होना चाहिए, इसलिए मैंने KCN का मॉलिक्यूल बना रखा है। Carbon triple bond nitrogen, lone pair होता है नाइट्रोजन के पास में, और कार्बन का एक इलेक्ट्रॉन जो कि K के साथ में एम्बेडेड था वो K को छोड़ के कार्बन के पास आ जाता है, जैसे कार्बन पे नेगेटिव चार्ज आ जाता है, तो ये बन गया साइनाइड नेगेटिव। इसे हम सी एन नेगेटिव दिखाते हैं। नेगेटिव किस पे होता है? कार्बन पे नेगेटिव होता है, और नाइट्रोजन पे अपना लोन पेयर होता है, और कार्बन पे नेगेटिव है तो उसके पास में भी एक लोन पेयर हो जाएगा।
ये स्ट्रक्चर इस तरह से आपको याद रखना, ऊपर बना हुआ है तो अपने रेफरेंस के लिए इसको बना के देखिए, सारे इलेक्ट्रॉन काउंट कर दिए, सबके इलेक्ट्रॉन पूरे हो रहे हैं कि नहीं। लास्ट शेल के इलेक्ट्रॉन ओनली, टोटल मत मारने बैठ जाना, लास्ट शेल में कार्बन में चार होते हैं, नाइट्रोजन में पाँच होते हैं, ठीक है। तो नाइट्रोजन के पाँच बन रहे हैं, तीन बॉन्ड बना लिए, एक लोन पेयर पड़ा है, नाइट्रोजन में पाँच हैं बिल्कुल, कार्बन में चार, कार्बन में अब तीन बॉन्ड बना लिए और दो और पड़े हैं, पाँच हो गए इसमें तो, तो इसलिए नेगेटिव चार्ज। क्लियर है सभी को? यस बेटा,
Yes sir.
आगे बढ़ते हैं बेटा। अब इसी में देखो एच सी एन, तो यहाँ एच लगा दो इसकी जगह पर, यहाँ एच लगा दीजिए, एच सी एन बन गया। यहाँ नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज नहीं है, क्यों? क्योंकि ये पोटेशियम के केस में आता है, बाकी किसी केस में आर और एच के साथ थोड़ा आएगा। तो ये एच सी एन बन गया। जब हम के सी एन खाते हैं ना, हमारी बॉडी में जाता है, तो हमारे स्टमक में जाएगा वो सबसे पहले, तो स्टमक में जाकर, स्टमक में होता है एच सी एल, तो एच जो है वो इसके साथ जुड़ जाता है, के तो पहले से हटा ही हुआ है, वो तो नेगेटिव आयन था, तो साइनाइड नेगेटिव आयन के ऊपर एच जुड़ जाता है और बनती है एच सी एन गैस, बहुत जहरीली होती है, इसी की वजह से आदमी मरता है, ये है मौत की कारण, मौत का रीजन। तो अगर हमारे स्टमक में एच सी एल और ना हो तो, तो वो बंदा के सी एन से नहीं मरेगा, है ना सिंपल। एच सी एन ना हो, एसिड ना हो पेट में, बट अगर पेट में एसिड नहीं होगा ना तो खाना ही नहीं पचेगा, हम वैसे ही मर जाएँगे, जरूरत ही नहीं है के सी एन की, <laughs> है ना। तो एसिड बहुत जरूरी होता है पेट के लिए, स्टमक के लिए, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं बेटा। स्टमक, जनरली स्टमक का मतलब होता है अमाशय, अमाशय में एसिड बनता है। पेट का मतलब पूरा एब्डोमेन, पूरा का पूरा पेट जिसमें सारी आंतें भी आती हैं और लिवर वगैरह सब कुछ होता है, उसको पेट बोलते हैं, जिसको बोलते हैं आ, क्या बोलेंगे उसे, एब्डोमेन, एब्डोमेन that is, ठीक है, एब्डोमिनल। अब आगे बढ़ते हैं बेटा, तो ये बन गया, एच लग गया यहाँ पर, पहला मॉलिक्यूल बन गया एग्जांपल। अब इसको एच सी एन बोल सकते हैं, लोन पेयर होता है इसके ऊपर नाइट्रोजन में, वो शो नहीं हो रहा। Methane nitrile will be the name, क्योंकि इसके पीछे नाइट्राइल लगता है। हाँ भाई क्लियर है ये सबको, methane nitrile will be the name, क्योंकि पीछे नाइट्राइल लगता है। क्लियर है बेटा?
Yes sir.
ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं बेटा, देखिए नेक्स्ट वाला देखते हैं। तो नेक्स्ट वाला है एग्जाम्पल, देखिए सी एच थ्री साइनाइड, ये H की जगह पर सी एच थ्री लगा दिया और कुछ नहीं किया, सी एच थ्री और एग्जाम्पल बन गया इथेन नाइट्राइल, दो कार्बन की चेन है, इथेन लगा नाइट्राइल, और इसमें ई ड्रॉप नहीं हो रहा, देखो ई लगा हुआ है मिथेन के साथ में भी, इथेन के साथ में भी, क्यों? क्योंकि आगे वोवल नहीं है, अगर आगे वोवल हो तो ई को ड्रॉप कर लेते हैं। ए ई आई ओ यू, पाँच वोवल होते हैं इंग्लिश में, सबको पता है, यस है ना। यहाँ पर
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, यहाँ पर भी वो वैसे यूज हो रहे हैं बेटा। तो नाइट्राइल ग्रुप पूरा हो गया। अब आता है आइसोनाइट्राइल, उल्टा होता है। नाइट्राइल का कॉमन नेम क्या था? साइनाइड।
आइसोसाइनाइड भी बोलते हैं इसको, वो बट वो कॉमन नेम होगा, ये उल्टा होता है, ठीक है। तो यानी वैसे आइसो का मतलब सेम होता है, बट यहाँ है तो वो सेम ग्रुप, बट घूम गया। पहले किससे बॉन्डिंग थी जरा ध्यान दीजिए, पीछे वाले ग्रुप में कार्बन के साथ आर या, हाँ कार्बन के साथ आर या एच जुड़ा हुआ था, यहाँ पर अब किसके साथ है, नाइट्रोजन से है।
Sir carbon से।
तो इसके थोड़े से ना बॉन्ड वगैरह पूरे करने मुश्किल हो जाते हैं, उल्टा हो गया ना ये थोड़ा सा काम। तो देखो आर की बॉन्डिंग है नाइट्रोजन से और डबल बॉन्ड कार्बन के साथ बना देते हैं हम लोग। नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है तो नाइट्रोजन के तीनों बॉन्ड पूरे हो गए, हो गए ना पूरे, और लोन पेयर भी है, पर कार्बन के तो दो ही पूरे हुए हैं, इसका मतलब दो कार्बन के पास अभी वैलेंसी पड़ी हुई है। ये स्ट्रक्चर समझ में आया सभी को बेटा? That is this one.
Carbon hydrogen से नहीं जुड़ सकता फिर बाद में।
अरे वो बताता हूँ बेटा, बताता हूँ, लेकिन अभी ये समझ में आया?
Yes sir.
ठीक है, तो अब देखते हैं आगे। अब बात करते हैं कि कार्बन की थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। कार्बन के पास दो, एक डबल बॉन्ड है, दो बॉन्ड नाइट्रोजन के साथ लगे हुए हैं और एक दो इलेक्ट्रॉन्स के खाली पड़े हैं। चार्ज नहीं है कार्बन के पास, ध्यान से देखो, चार्ज है क्या कार्बन के पास?
No sir.
कोई चार्ज नहीं, ना पॉजिटिव है ना नेगेटिव। क्यों? चार इलेक्ट्रॉन होते हैं भाई इसके पास, जिसमें से दो इलेक्ट्रॉन ने बना लिया बॉन्ड, दो इलेक्ट्रॉन खाली पड़े हैं, चार्ज कहाँ से आएगा? ना ज्यादा है इलेक्ट्रॉन ना कम है, लेकिन इसके पास दो वैलेंसी खाली है। अब इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूं इसका। कार्बन अगर तीन बॉन्ड बना ले सी एच थ्री और एक वैलेंसी उसकी खाली रह जाए, इसको बोलते हैं फ्री रेडिकल। फ्री रेडिकल आगे करेंगे हम इसे, अभी बस समझ लो इसको समझाने के लिए ये मैं समझा रहा हूँ, ठीक है। तो अभी इसे याद करने की जरूरत नहीं, बस समझने की जरूरत है। इसको बोलते हैं फ्री रेडिकल। इसका, इसका स्ट्रक्चर भी करेंगे हम फ्री रेडिकल का, इसकी स्टेबिलिटी भी करेंगे फ्री रेडिकल की, ठीक है बेटा, सब कुछ करेंगे, लेकिन फिलहाल सिर्फ नाम याद रखिए। तो इसको बोलते हैं फ्री रेडिकल। क्लियर है?
Yes sir.
Yes sir.
Free radical electron accepting in nature होता है, इलेक्ट्रॉन को गेट करना चाहता है कि मेरे साथ कोई बॉन्ड बनाए, वैलेंसी खाली है इस महाराज की, बहुत हाईली। रेडिकल का मतलब क्या समझते हो? उत्पाती आदमी, है ना, कि ये रेडिकल है। क्लास में रेडिकल होते हैं ना कुछ बच्चे, उत्पात मचाए रखते हैं, शरारती बच्चे, ये वही है, कार्बन में भी होते हैं, है ना। तो ये फ्री रेडिकल मतलब उत्पाती इंसान है ये, ये इसने बहुत जबरदस्त वाला काम कर रखा है और ये सबको तहलका मचा देता है कि मेरे को इलेक्ट्रॉन दो वरना मैं सबको खराब करूंगा, ठीक है। तो सबके बॉन्ड वॉन्ड तोड़वा देता है खुद इलेक्ट्रॉन लेने के चक्कर में। तो ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टिंग होता है। अब अगर कार्बन की वैलेंसी दो खाली हो तो, यानी सी एच टू और यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन्स खाली है, वैलेंसी खाली है दो, इसको बोलते हैं कार्बीन। यस गाइस, ये क्लियर है बेटा?
Yes sir.
Carbene बोलते हैं। यहाँ दो वैलेंसी खाली, ये भी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टिंग होती है और उससे कुछ ज्यादा ही होती है क्योंकि इसके तो दो दो खाली हैं।
तो कार्बीन भी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टिंग इन नेचर होती है, मतलब इलेक्ट्रॉन लेना चाहती है। बस ये दिमाग में याद रखना है आपको। क्या चीज याद रखनी है कि अगर कार्बन की एक वैलेंसी या दो वैलेंसी खाली हो तो वो उनके पास दो इलेक्ट्रॉन खाली हैं इसका मतलब, और वो इलेक्ट्रॉन लेना चाहते हैं, एक्सेप्ट करना चाहते हैं। ये बात समझ में आ गई बेटा सबको? यस, क्लियर है?
Yes sir.
तो अब देखिए जरा आगे क्या होता है। अब हम आगे बढ़ सकते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि आइसोसाइनाइड में कार्बन के पास दो वैलें, दो इलेक्ट्रॉन्स खाली पड़े हैं, पड़े ना खाली, ये वाले दोनों इलेक्ट्रॉन कार्बन के पास खाली पड़े हैं। यस बेटा। अब ये जो इलेक्ट्रॉन खाली पड़े हैं कार्बन के पास में, ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टिंग इन नेचर होता है, इलेक्ट्रॉन लेना चाहते हैं। तो कैसे लेंगे, क्या करेंगे? तो देखो जरा, नाइट्रोजन के पास में इलेक्ट्रॉन पड़ा हुआ है, ये लोन पेयर नाइट्रोजन का एक्सेप्ट कर लेता है, जिससे क्या होता है, तो यहाँ देखो, यहाँ मैंने शो कर रखा है, ये एरो लगा रखा है लोन पेयर एक्सेप्ट करते हुए। तो ये लोन पेयर एक्सेप्ट होगा तो एक इलेक्ट्रॉन तो अभी भी नाइट्रोजन का नाइट्रोजन के पास ही है, सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन इसने कार्बन को डोनेट किया, जिसके बीच में दोनों में बॉन्ड बन गया। तो कार्बन को एक इलेक्ट्रॉन डोनेट किया, एक कार्बन के ऊपर आ गया नेगेटिव चार्ज, नाइट्रोजन ने एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिया अपना, नाइट्रोजन पे आ गया पॉजिटिव चार्ज। यस, ये नाइट्रोजन का पॉजिटिव और कार्बन का नेगेटिव चार्ज समझ में आ गया सबको?
Yes sir.
ठीक है, ऊपर से दोबारा देख लो, नाइट्रोजन ने लोन पे डोनेट किया, कार्बन को एक इलेक्ट्रॉन मिला और एक शेयर कर लिया, तो दो इलेक्ट्रॉन शेयर हो गए नाइट्रोजन की तरफ से, बट एक इलेक्ट्रॉन अभी भी नाइट्रोजन के पास में है, ये वाला इलेक्ट्रॉन, तो एक ही इलेक्ट्रॉन डोनेट हुआ है, तो इसलिए कार्बन पे नेगेटिव आ गया, उसके पास एक एक्स्ट्रा, नाइट्रोजन पर पॉजिटिव। अब क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टिंग था कार्बीन, दो इलेक्ट्रॉन्स खाली पड़े थे इसके, तो इन्होंने इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर लिया, ये हो गया सेटिस्फाइड। कैसे सेटिस्फाइड? अब ये इलेक्ट्रॉन किसी को डोनेट शायद कर दे, बट डोनेट भी नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि उधर से नाइट्रोजन मांग रहा है, नाइट्रोजन फिर से ले लेगा इसको, फिर से नाइट्रोजन ले लेगा और ऊपर वाला केस बन जाएगा, फिर से नाइट्रोजन डोनेट कर देगा और ये आपस में ऐसे ही खेलते रहेंगे। इसको बोलते हैं रेजोनेंस। समझ में आ गया सबको?
Yes sir.
ये लगातार ये पोजीशन चलती रहेगी, तो इसलिए कार्बन किसी को डोनेट देने के लायक नहीं है, कार्बन किसी के साथ बॉन्ड बनाने के लायक नहीं है।
Yes sir.
यस बेटा, ये बात अब समझ में आ गई आपको, why it can not be do that, hydrogen carbon के साथ क्यों नहीं जुड़ेगा,
Yes sir.
Yes sir.
है ना? समझ गए, हाइड्रोजन कार्बन के साथ नेक्स्ट केस में क्यों नहीं जुड़ सकता। तो इस तरफ से कभी भी हाइड्रोजन या कार्बन की चेन इस तरफ से आर नहीं जुड़ेगा, ना ही एच जुड़ेगा, जुड़ ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि आपस में ही खेले जा रहे हैं, ठीक है। तो इस तरफ से इसके जुड़ने की प्रोबेबिलिटी खत्म है। हालांकि ये रिएक्टिव स्पीसीज होते हैं, इस बात में कोई डिनाई नहीं कर रहा, यानी ये जल्दी सी रिएक्शन कर लेते हैं किसी दूसरे के साथ तो तोड़ फोड़ कर देते हैं, फिर इनके बॉन्ड टूटने लग जाते हैं, फिर ये किधर जब बॉन्ड टूट जाएगा फिर ये किसी भी तरफ से जुड़ने के लिए तैयार हो जाता है। तो बहुत कुछ बाद में होता है, लेकिन वो सब बाद के केस हैं, लेकिन फिलहाल इस कंडीशन में ये इधर से कुछ नहीं होने वाला है इसके साथ। तो अब देखते हैं आगे, तो ये बन गया आर एन सी और इसको बोलते हैं आइसोनाइट्राइल, पीछे लगेगा आइसोनाइट्राइल, तो यहाँ पर डेफिनेट सी बात है आर ही लगेगा, एच नहीं लग सकता। तो आर मतलब एक सी एच थ्री लगा दिया, अब एक सी एच थ्री लगा दिया तो ये वाला कार्बन अब काउंट नहीं करेंगे। जनरली हम हर कार्बन को काउंट करते हैं कार्बन की चेन में, बट इसमें नहीं होगा। तो इसमें क्या होगा, इसमें सिर्फ ये कार्बन की चेन काउंट होगी जिसका नाम है मिथेन, और यहाँ पर आइसोनाइट्राइल, मिथेन प्लस आइसोनाइट्राइल, ये दोनों जुड़ जाएंगे क्योंकि एनसी पूरा आइसोनाइट्राइल है, तो methane isonitrile will be the name of the compound. Yes guys, clear है बेटा, सबको समझ में आ गया?
Yes sir.
That's it. तो इतना था आइसोनाइट्राइल। अब नेक्स्ट ग्रुप देखते हैं। अब आगे वाला ग्रुप आसान है, आप लोगों ने टेंथ क्लास में थोड़ा बहुत इसके बारे में सुना जरूर होगा, पढ़ा नहीं होगा, किसी ने ध्यान नहीं किया होगा। कितने बच्चे हैं जिनको एल्डिहाइड ग्रुप के बारे में नहीं पता? बिल्कुल भी नहीं पता है कोई हमारे साथ? सबको पता है?
Yes sir.
चलो अच्छी बात है, ठीक है। तो देखो एल्डिहाइड ग्रुप टेंथ क्लास में जैसे आप लोगों ने एल्डिहाइड ग्रुप डेफिनेटली पढ़ा होगा, है ना, तो अगर नाम सुना बहुत अच्छी बात है, वरना हम इसको डिटेल में करने वाले हैं, जो मुझे बताना वो तो मैं बताऊंगा। तो देखिए ये ग्रुप होता है C double bond O H, ये वाला ग्रुप होता है वो C double bond O H. अब ये क्या चीज है C double bond O H? इसके साथ आर या एच लगा सकते हो सी डबल बॉन्ड ओ के साथ, और इसके पीछे लगता होता है ए एल, एल्डिहाइड का ए एल इसके पीछे लगता है, ठीक है। तो इसको ऐसे भी लिखते हैं R H C H O, R H C H O के नाम से भी लिखते हैं। अब ऐसा क्यों लिखते हैं इसको? आर एच की जगह पर आर एच, आर या एच लगा दो कोई बात नहीं, सी ओ एच क्यों नहीं लिखते इसे, सी एच ओ क्यों लिखते हैं, आर एच सी एच ओ क्यों लिखते हैं? कोई बता सकता है ये सही है ये गलत है, वाई? इसका रीजन जानता है कोई? थोड़ा सा दिमाग लगा के सोचो, पता लग जाएगा।
सर वो अल्कोहल बन जाएगा।
हाँ बिल्कुल सिंपल, ठीक है। तो ये अल्कोहल बन जाएगा, बात ही खत्म। तो क्योंकि ये अल्कोहल बन जाएगा इसलिए इसको ऐसे नहीं दिखाया जा सकता, अल्कोहल को ऐसे दिखाया जाता है OH, तो इसलिए हमने इसको उल्टा दिखाया। कुछ बच्चों के दिमाग में होता है कि ये sir H C H O क्यों लिखते हैं इसको, सी ओ एच क्यों नहीं लिखते हैं, तो ये उसका आंसर था क्योंकि वो अल्कोहल बन जाएगा। अब एक ही ग्रुप को दो बार नाम थोड़ा देंगे बेटा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। तो भाई ये आर सी एच ओ के नाम से बनाया जाता है और ये हमेशा टर्मिनल होगा, लास्ट एंड पे लगेगा। ऐसा क्यों? क्योंकि एंड पर ही तो एच लगाओगे, अगर इसके आगे और कार्बन लगा दिया तो ये तो दोनों तरफ से कार्बन हो गया ना, हम्म, तो वो गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए, या दूसरी तरफ से अगर हम कहें कि इधर से कार्बन की चेन चला देते हैं, चला दो कोई दिक्कत नहीं है, इधर एच रहेगा। अगर इधर से भी कार्बन की चेन चला दी तो भाई ये सी एच ओ ग्रुप ही नहीं रहा, समझ गए ना बेटा?
Yes sir.
दोनों तरफ कार्बन नहीं हो सकता, एक तरफ कार्बन की चेन दूसरी तरफ एच लगेगा, तो ये एच सी एच ओ, इसको लिखते देखो H C H O, C H O तो इन तीन एटम को लिख दिया और एच उसके बाहर था। पहला एल्डिहाइड एच सी एच ओ बनेगा जिसका नाम है मिथेन, और ए एल पीछे लग जाएगा, ई को ड्रॉप कर देंगे, ई और ए दो वोवल आ रहे हैं, ठीक है, तो ई ड्रॉप हो जाएगा मिथेन का, मिथेन ऑल, मिथे, मिथेन ऑल, मिथेनॉल, मेथेनॉल, कैसे भी पढ़ सकते हो, पढ़ना आपकी चॉइस है, बोलना आपकी चॉइस है, I am not denying the anything, ठीक है। तो आप जो बोलना चाहें, you what you want to say you can say.
बढ़ते हैं नेक्स्ट। अगर इसी में एक कार्बन लगा दिया हाइड्रोजन की जगह पे, यहाँ पे मैंने एक कार्बन लगा दिया तो ये क्या बन गया भाई, C H three C H O, ethanol, ethanol, that is the name of the group, ethanol. Yes guys, clear है बेटा सबको?
Yes sir.
ठीक है, मिथेनॉल एथेनॉल हो चुका है और ये एल्डिहाइड आठवें नंबर पर आता है। तो इससे पहले क्या था? आइसोसाइनाइड, उससे पहले क्या था? साइनाइड, उससे पहले क्या था पता है किसी को? पांचवें नंबर पर, पहले नंबर पर था कार्बोक्सिलिक एसिड था, दूसरे नंबर पर था सल्फोनिक एसिड, तीसरे नंबर पर था एसिड, एसिड था तीसरे नंबर पर, कौन सा एसिड बताओ भाई, याद है किसी को?
Yes sir ester.
हाँ, तीसरे नंबर पर एसिड नहीं, सॉरी, हाँ ठीक है, एस्टर था, तीसरे नंबर पर था एस्टर, चौथे नंबर पर क्या था? Acid chloride, पांचवें नंबर पर क्या था?
Sir acid amide.
Acid amide, फिर क्या था? नाइट्राइल, आइसोनाइट्राइल, उसके बाद एल्डिहाइड आठवें नंबर पर आता है, कीटोन नौवें नंबर पर आएगा, दसवें नंबर पर अल्कोहल आएगा। ठीक है, तो इस तरह से दस के दस तो आपको अभी याद हो जाएंगे। ठीक है, तो भाई एल्डिहाइड हमने कर लिया, नेक्स्ट आएगा कीटोन। कीटोन देखो क्या होता है, कीटोन में दोनों तरफ कार्बन होना चाहिए, अगर एक तरफ भी एच हो गया, एच नहीं हो सकता, अगर एक तरफ भी एच लगा दो, यहाँ एच लगा दो, ये तो एल्डिहाइड बन गया, है ना। तो इसलिए कीटोन में दोनों तरफ कार्बन होता है, मतलब, मतलब आर होता है दोनों तरफ, एच नहीं होता।
Yes.
और इसको बोलते हैं, इसके पीछे लगता है ओ एन ई वन, वैसे ओन लिखते हैं, ओन पढ़ते हैं इसे, वन नहीं पढ़ते, बट आप वन भी पढ़ सकते हो, चॉइस is yours. अब इसके अंदर सबसे पहला कीटोन बनाना चाहें तो कम से कम एक कार्बन तो लगाना ही पड़ेगा, एक से ज्यादा लगा सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों तरफ एक से ज्यादा लगा सकते हैं, बट एक कम से कम लगाएंगे तब पहला एग्जाम्पल बनेगा इसका। तो C S three C O C S three, C S three C O C H three, तो इसको बोलते हैं प्रोपेन, तीन कार्बन की चेन है ये, प्रोपेन वन, प्रोपेनोन पढ़ेंगे इसे, प्रोपेनोन। और इसका एक कॉमन नेम होता है, that is called acetone, first ketone, acetone, nail polish remover. Yes guys, समझ में आया सबको? First ketone, acetone, nail polish remover, सबको पता है ना?
Yes sir. Sir.
कौन कौन यूज करता है नेल पॉलिश रिमूवर? है हमारी क्लास में कोई लड़का जो नेल पॉलिश रिमूवर यूज करता हो? है? मेरा एक दोस्त था, वो ये सबसे छोटे वाली उंगली होती है ना, इंडेक्स फिंगर, कौन सी फिंगर बोलते हैं इसे, कौन सी फिंगर बोलते हैं इसे? इंडेक्स फिंगर नहीं होती है, तर्जनी, पता नहीं क्या बोलते हैं इसको, I don't know, चलो जो भी है, सबसे छोटी फिंगर, इसके ऊपर वो नेल पॉलिश लगाता था, उसने नाखून बड़ा कर रखा था, ठीक है, ऐसे ऐसे छिच्छर भी करते हैं लड़के। वैसे तो बहुत सारे फैशन होते हैं लड़के आजकल, आपने देखा अमेरिका के अंदर स्कर्ट पहनते हैं बॉयज, पता है? Are you aware about this? वो लड़कियों के कपड़े उठा उठा के, लड़कियों के कपड़े उठा उठा के पहन रहे हैं।
No sir.
I think उनमें कोई डिफेक्ट इस वजह से होता है, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, जिस जैसी इच्छा, हम कौन रुकने वाले हैं। आगे देखिए acetone, first ketone acetone that is nail polish remover, और ये इसका कॉमन नेम है, वरना लगभग सारे आईयूसी नेम है, तो इसलिए आपको ये वाला कॉमन नेम तो याद करना है डेफिनेटली, ठीक है बेटा। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए ब्यूटेनोन, अगर तीन चार कार्बन की चेन हो, एक और कार्बन किसी भी तरफ एक कार्बन बढ़ा दिया, हमने यहाँ पर बढ़ाया, आप इधर भी बढ़ाते हैं, दोनों तरफ भी बढ़ा सकते हैं, तो इस तरह से आप किसी भी तरफ बढ़ा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। टोटल चार कार्बन है, वन टू थ्री फोर, ठीक है, ये याद रखना। तो चार कार्बन है तो इसका नाम होगा butanone, butane O N E, butanone. Clear है बेटा सबको?
Yes sir.
Now अब उसके बाद आता है दसवें नंबर पर अल्कोहल। तो अल्कोहल क्या होता है? आर ओ एच, आर के साथ ओ एच लगेगा, एच नहीं लगेगा इसमें। अगर एच ओ एच बना दे तो, तो ये तो पानी बन गया ना, ठीक है, तो इसलिए यहाँ एच नहीं लगेगा आर के साथ।
Yes sir.
तो मैंने हर जगह जहाँ पर भी एच लग सकता है वहाँ आर और एच दोनों लिखे हैं ओब्लिक में, आपको भी वैसे ही याद करने हैं। और जहाँ एच नहीं लग सकता वहाँ अकेला आर लिखा है, आर मतलब कार्बन की चेन एल्काइल ग्रुप, ठीक है। तो अब देखिए जरा, यहाँ हम एक आर लगाएँगे मतलब एक कार्बन लगाएँगे तो वो सी एच थ्री लगेगा, प्लस ओ एच लग गया तो C H three O H, methane ol, ol लगता है, एल्डिहाइड में ए एल लगता है, ठीक है, और अल्कोहल में ओ एल लगता है, ol, methanol, that is the name of the compound. Next अगर इसी में कार्बन की चेन को बढ़ाएँ तो दो कार्बन की चेन बढ़ेगी प्लस ओ एच, तो क्या बन जाएगा? इथेन और ol, ethanol, that is the name of the compound, ethanol. Yes guys, clear है सबको?
Yes sir.
Methanol, ethanol, that are the compounds. आगे बढ़ते हैं बेटा, थायोल। अब देखो अल्कोहल के बाद आता है थायोल, थायोल भी अल्कोहल का ही भाई है, ठीक है। कैसे? थायोल होता है एस एच, अल्कोहल होता है ओ एच, तो ओ एच और एस एच में क्या फर्क है? ओ एच ऑक्सीजन के नीचे होता है सल्फर, याद है ऑक्सीजन वाला ग्रुप जो होता है ऑक्सीजन सल्फर, ओल्ड स्टाइल से ओल्ड ऑक्सीजन सल्फर सेलेनियम, ठीक है, टेल्यूरियम, पोलोनियम, ऐसा ऐसे नेम होते हैं, ये ऑक्सीजन ग्रुप है, ओल्ड स्टाइल से टेपो, ठीक है। ऑर्गेनिक, इसमें पीरियोडिक टेबल अगर आपने याद की हो, याद की है किसी ने पीरियोडिक टेबल? इसके शॉर्ट फॉर्म्स याद है किसी को? अंकित सिंह, मेरा बे-, बेटा मेरी ब्रेक वॉइस ब्रेक हो रही है, is this now clear Ankit?
Yes sir.
ठीक है, तो किसी ने याद नहीं किया पीरियोडिक टेबल वाले है ना, वो शॉर्ट फॉर्म्स मैंने आपको बताया था कि शॉर्ट फॉर्म्स याद कर लेना, वो उसका मेथड भी बताया था। चलो कोई बात नहीं, उसको याद जरूर करना बेटा, वरना वो बहुत काम की चीज है। तो देखिए आर एस एच थायोल है ये, आर एस एच, और, अ, C S three S H methane thiol, इसको बोलेंगे मिथेन थायोल, are की जगह पर सी एच थ्री लगा दिया। फर्दर नेक्स्ट वाला देखो, दो कार्बन की चेन लगा दी तो इथेन थायोल बन गया, इथेन थायोल। तो जैसे अल्कोहल था एथेनॉल, ये वाइन वाला अल्कोहल होता है, पीने वाला ड्रिंकिंग अल्कोहल, जो कि हार्मफुल होता है, इसको स्लो पॉइजन बोलते हैं। धीरे धीरे आदमी मरने लग जाता है इसको पीने से, जो पीने वाले होते हैं धीरे धीरे इससे मरते हैं, ऑब्वियस है, ठीक है। तो स्लो पॉइजन याद है, बहुत अच्छी बात है बेटा स्नेहा, ठीक है, वो याद होना चाहिए। तो देखो ये स्लो पॉइजन की तरह काम करता है एथेनॉल। वैसे ही थायो अल्कोहल जो दो कार्बन की चेन वाला होता है वो भी थोड़ा सा काम की चीज है। वो क्या काम की चीज है, ये वाला। तो ये क्या काम की चीज है, तो इसी के बारे में देखिए। इथेन थायोल बोलेंगे इसे, दो कार्बन है, इथेन है, एस एच लगा हुआ है, थायोल बन गया। इथाइल मरकैप्टन इसका कॉमन नेम है, एलपीजी में मिलाया जाता है इसको, इथाइल मरकैप्टन एलपीजी में मिलाया जाता है। आपकी एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस जो होती है वो इसके अंदर मिलने के बाद स्मेल मारने लग जाती है, बदबूदार होता है। एलपीजी में से स्मेल नहीं आती लेकिन इसमें से आती है। यस गाइज, क्लियर हुई ये बात? तो इसी वजह से अगर गलती से सिलेंडर का नोब खुला रह जाए तो एलपीजी लीक हो जाती है, तो हमें पता लग जाता है कि एलपीजी गैस लीक हो रही है क्योंकि बदबू आती है सिलेंडर में से। क्लियर है?
Yes sir.
तो इसका कॉमन नेम याद रखिएगा, मिथाइल मरकैप्टन होता है जो एलपीजी में मिलाया जाता है, या आईयूपीएसी नेम भी याद रख सकते हैं, इथेन थायोल, दोनों याद रखने हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बेटा, नेक्स्ट एमाइन। थोड़ा सा जान डालिए, एमाइन आ गया, 14 ही है टोटल, दो रह गए बस, ठीक है, 12 के बाद दो ही रह गए। तो एमाइन देखिए, एमाइन क्या होता है, बड़ा इंटरेस्टिंग है भाई एमाइन। एमाइन के अंदर अब आपको थोड़ा सा चीजें समझ में आएंगी। अगर आर के साथ NH2 लगा हुआ है, 1 डिग्री होता है वो, ठीक है, और अगर नाइट्रोजन में एक H है तो बाकी की दो वैलेंसी आर से कवर है तो 2 डिग्री, और अगर नाइट्रोजन की तीनों वैलेंसी जो है वो तीनों वैलेंसी नाइट्रोजन के अंदर अगर वो तीनों की तीनों आर से कवर है तो उसको 3 डिग्री अमाइन बोलते हैं, 1 degree, 2 degree, 3 degree.
Sir ये कार्बन के साथ भी होता है ना?
यस बेटा, हाँ सभी कार्बन के साथ है, आर मतलब कार्बन है, ठीक है। तो नाइट्रोजन अगर कार्बन के साथ जुड़ी हुई है एक, एक साइड से तो 1 डिग्री, दोनों साइड से जुड़ी है दो, 2 डिग्री, तीन साइड से जुड़ी हुई है, तीनों वैलेंसियां कार्बन से कवर है तो 3 डिग्री, ठीक है। और इसके पीछे लगता है अमाइन, सिंपल सा है, इसके पीछे अमाइन लगता है, that's it. अब आगे बढ़ते हैं बेटा, इसी के अंदर अमाइन के बाद में देखिए जरा एग्जाम्पल है CH3NH2, यहाँ लोन पेयर होगा इसमें डेफिनेटली, ठीक है। CH3NH2 यानी एक कार्बन की chain, methane amine 1 degree, yes clear है सभी को, मिथेन अमाइन 1 डिग्री। अगला पढ़ते हैं, अगला नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट के अंदर क्या है, CH3NH3, दो तरफ CH3 लगा हुआ है, तो दोनों में से किसी एक को कार्बन की मेन चेन का नाम देंगे। किसको दें, किसी को भी पकड़ लो, दोनों CH3 हैं, तो हमने एक साइड NH को CH3 के साथ लगा लिया और दूसरी तरफ CH3 को एज ए ग्रुप मान लिया, एल्काइल ग्रुप। तो एल्काइल ग्रुप कौन सा होगा, मिथाइल, एक कार्बन है, मिथ लगेगा, YL लग जाएगा, मिथ एन की जगह पर YL लगा दो, CH3 का ग्रुप बन गया मिथाइल ग्रुप। यस क्लियर है ये मिथाइल ग्रुप।
Yes guys, methyl clear है सबको, जो मिथाइल लगा हुआ है? सबको नींद आ गई मुझे लग रहा है।
Yes sir.
सर इस सर इसमें जो ये सी एच थ्री वो हमेशा अलग ही रहेगा।
देखो बेटा NH से अलग हो रहा है ना, CH3 नहीं मतलब कार्बन की कोई भी, ये NH है, NH के साथ इस तरफ CH3 है और इस तरफ CH3 है, तो आपको एक को तो नाइट्रोजन के साथ जोड़ के लिखना है और एक को एज ए ग्रुप लिखना है, क्योंकि बीच में गैप पड़ गया ना, कंटिन्यू चेन नहीं है ये कार्बन की, शुरू में बताया था कंटिन्यू चेन, इसमें ब्रेकिंग आ गई, तो अलग दोनों को अलग अलग नाम दिया जाएगा, तो दोनों चेन अलग अलग नाम होंगे, लेकिन एक चेन को नाइट्रोजन के साथ जोड़कर पढ़ेंगे, एक को नाइट्रोजन के बिना पढ़ेंगे, तो जिसे जोड़कर पढ़ेंगे नाइट्रोजन के साथ उस चेन का नाम होगा यहाँ पर मिथेन अमाइन।
Yes sir.
ये देखो ये मिथेन अमाइन लिखा हुआ है, ये तो नाइट्रोजन के साथ जोड़ के पढ़ा है हमने। और दूसरा जो Methyl group था, इस मिथाइल ग्रुप को मिथाइल ग्रुप ही लिखेंगे, लेकिन इसके आगे एन लगा देंगे।
Yes.
मिथाइल ग्रुप जो एन के साथ नाइट्रोजन के साथ जुड़ा हुआ है, मिथाइल ग्रुप जो नाइट्रोजन के साथ जुड़ा हुआ है, इसलिए एन मिथाइल। यस क्लियर है ये नेम? यस बेटा, N methyl N methyl methane amine, और ये टू डिग्री होगा, टू डिग्री अमाइन होगा, N methyl methane amine, that is two degree amine.
Yes.
ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। थ्री डिग्री अमाइन देखो, अब थ्री डिग्री अमाइन क्या होगा, तीनों तरफ कार्बन की चेन है नाइट्रोजन के और लोन पेयर है अकेला, तो तीनों में से एक चेन को मेन चेन का नाम देंगे। कौन सी चेन को मेन दे? जो सबसे बड़ी हो। यहाँ तीनों बराबर है तो किसी को भी उठा लो, वरना सबसे बड़ी चेन ही मेन चेन होगी, याद रखना। तो हमने मान लो किसी एक को उठा लिया, मान लो इसको हमने मेन चेन नाम दिया, तो ये बन गया मिथेन अमाइन, लास्ट में लिखा हुआ है मिथेन अमाइन, ये तो हो गया रूट नेम खत्म। फिर ये दोनों क्या है, ये मिथाइल ग्रुप है, दोनों मिथाइल हैं तो दोनों को डाई मिथाइल लिखेंगे, डाई मिथाइल, और दोनों के दोनों एन के साथ जुड़े हुए हैं, नाइट्रोजन के साथ जुड़े हुए हैं, इसलिए लिखेंगे N N di methyl methane amine, that is the name of the compound. N N दो बार नाइट्रोजन लिखे रिप्रेजेंट होगी, क्यों? क्योंकि दोनों मिथाइल नाइट्रोजन से जुड़े हुए हैं, तो एन एन डाई मिथाइल, दो मिथाइल हैं जो दोनों के दोनों नाइट्रोजन से। क्लियर हो गए बात?
Yes sir.
Yes sir.
तो इस तरह से ये थ्री डिग्री अमाइन का एग्जांपल होगा बेटा, this is the three degree amine, ये थ्री डिग्री अमाइन है, याद रखिएगा। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। एल्कीन, एल्कीन थर्टीन नंबर पर आता है भाई। एल्कीन जो है वो इथीन। अब देखो मैंने सिर्फ एक ही एग्जांपल दिया इसका, इथीन, मिथेन, मिथेन, मिथेन तो हो ही नहीं सकता है ना, क्योंकि एक ही कार्बन होता है उसमें कम से कम दो कार्बन जिनमें सिंगल सिंगल दोनों के बीच में डबल बॉन्ड हो। तो ethene, meth, eth, prop, but, pent, hex, ये सारे एग्जांपल आप लिख सकते हैं, आपको सारे लिखने हैं दस के दस, लेकिन मैंने सिर्फ एक ही एग्जांपल लिखा है इथीन का। इथीन मतलब इसका एक कॉमन नेम भी होता है ethylene. Ethylene is the common name of ethene.
ठीक है, और same as it is alkyne, carbon carbon में ट्रिपल बॉन्ड, और ये भी मैंने पहला ही कंपाउंड लिखा है, बाकी सब हाइड्रोजन से वैलेंसी कंप्लीट है। इथाइन है ये, वाई एन ही लगता है इसके पीछे, और इसका कॉमन नेम है एसिटाइलीन, ये गैस होता है एसिटाइलीन, और ये फ्रूट राइपनिंग में काम आता है। फ्रूट्स को जब पकाया जाता है तो इसी गैस से पकाया जाता है, फ्रूट राइपनिंग, ठीक है। ये आर्टिफिशियल फ्रूट राइपनर है एसिटाइलीन गैस, और गैस वेल्डिंग में भी इसको यूज करते हैं। आपने देखा वो गैस वेल्डिंग, वो एक नोब सी होती है उनके पास, उसमें से सुर करके गैस, अ, वो निकलती है, आग निकलती है। ये, ये, ये वाली गैस ऑक्सीजन के साथ मिक्स करके हाई प्रेशर पे जब बर्न करी जाती है तो 3000 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर अटेन करती है, जिससे लोहे को आसानी से काटा भी जा सकता है और जोड़ा भी जा सकता है।
Yes sir.
ये वही गैस है एसिटाइलीन। क्लियर है भाई? तो ये गैस आपने गैस वेल्डिंग में देखा होगा, नॉर्मल वेल्डिंग नहीं, gas welding. That's all for the today's lecture guys. इसका ये कॉमन नेम है, आपको ये याद करना बेटा अच्छे से। और अब मैं रिकॉर्डिंग ऑफ कर रहा हूँ, किसी को कोई डाउट है तो you can ask your doubt, you can ask.